तो संबंध हमारी कविता के सिर्षक है संबंध सुनिएगा संबंध आज सारे बेकार हो गए संबंध आज सारे बेकार हो गए रिष्टे पवित्र सारे तार तार हो गए आप किसी रिस्ते की पवित्रता के बारे मात कर चैलेंज देख नहीं कह सकते हैं तरह खराब समय आ गया संबन्द आज सारे बेकार हो गए रिस्ते पवित्र सारे तार तार हो गए पहले पड़ोसियों के बच्चों को भी कह देते पहले पड़ोसियों के बच्चों को भी कह देते अब घर में देखो दुस्मन बेशुमार हो गए जिनको पढ़ाया पाठ अब हैं पाठ पढ़ाते जिनको पढ़ाया पाठ अब हैं पाठ पढ़ाते मुझको बताकर मूर्ख हैं वे चत्र कहलाते जिनको सुधारने का जिम्मा था हमारा वे मुझमें एक लाख आयब क्रम से गिनाते पहले का जो समय था और कैसा था कि चाचा चचेरे भाई सगे बन के थे रहते घर के बुजुर्ग मालिकाना हक में थे रहते परिवार के सदस जहां जहां कमाते सबका खजाना एक था मालिक की सब सहते अगर आप जहां से सुनेगे तो आपको लोगे एक साथ आपके घर की बात तो नहीं कर रहे हैं चाचा चचेरे भाई सगे बन के थे रहते घर के बुजुर्ग मालिकाना हक में थे रहते परिवार के सदस जहां जहां कमाते सबका खजाना एक था मालिक की सब सहते मालिक के निर्णयों का प्रतिवाद नहीं होता विपरीत निर्णयों का भी मानसदा होता निस्ठा पर किसी के भी कोई प्रस्ण नहीं था संयुक्त था परिवार साथ जागता सोता सुख दुख में साथ रहते समवेत सक्त थी, घर क्या, पड़ोंसियों में भी अटूट भक्त थी, सुख दुख में साथ रहते समवेत सक्त थी, घर क्या, पड़ोंसियों में भी अटूट भक्त थी, रिष्टे में कोई दुष्वन का हो मान वही था, सवबात सुनकर टालने की सहन सक्त थी, न टेंट थे, न टेंट हाउस कैटरन थे, न टेंट हाउस कैटरन थे, शादी विवाह गाउं में सब एक साथ थे, गद्दा रजाई चार पाई का दो योग था ही, पकवान बनाने में गाउंवाले साथ थे, थी गाउं के पडोसियों की आबरू अपनी, थी गाम के पडोंस की पडोंसियों की आबरू अपनी करते सदा मदथे दुख दर्द भूल अपनी जब दाम पर लग दाम पर गई इजद गाम के निजपर थी गाम की प्रतिस्था सनम कुछ नहीं अपनी घाम में पर्टी बनी रोज लडाई ही लिकिन दूसरे गामउ Muragam u पहले दूसरे में निप्टो उ एक मिनट में एक हो जाते थी वो और श्रथी थी गाउओ वही आज भी पडूंस वही हाدم है गाउं वही आज भी पडोस वही है अब सोच में बिसोच है और होस नहीं है यो गाउं भूल जाईए परिवार देखिए परिवार में भी कहां अब जोसोफ खरोस है है गाउं वही आज भी पडोस वही है अब सोच में भी सोच है और होस नहीं है यो गाउं भूल जाईए परिवार देखिए परिवार में भी कहां जोसोफ खरोस है घर में डबल बेट सोफे कुरसियां जो आ गई घर में डबल बेट सोफे कुरसियां जो आ गई अपनों को पाते पाते खुद खो गए करें। अपनों को पाते पाते खुद खो गए करें। और दादी के पास बैट धर्म ध्यान सीखते। घर में अलाव जलते आज कल न दीखते। अपन इखट पे लड़कियों का हुजूम कहा अब। पनगट पे लड़कियों का हुजूम कहा अब। बैलों के पीछे पातों पर खुद से घजीडते। दादी के पास बैट धर्म ध्यान सीखते। घर में अलाव जलते आज कल न दीखते। पनगट पे लड़कियों का हुजूम कहा अब। बैलों के पीछे पाटों पर खुश थे घजीडते। जो थे कहाते आपने वे आप खो गए। जो थे कहाते आपने वे आप खो गए। जो जागरुक थे रहे प्रसांत सो गए। अब आपनी उसे किसी से कहिए पकी अब। जो थे कहाते आपने वे आप खो गएं। अपनों का अर्थ आज इसकदर सिमट गया परिवार के बड़े बजुर्ग दूर हो गए ले संभ्यता या यह कहां से टीवी की संभ्यता पाष्चात संस्कृति की संभ्यता भारत ऐसा तो नहीं था कहां जमिलिये विरासत ले संभेता विदेशी हम कैसे निखर गए हम कहते हम निखर गए तो ले संभेता विदेशी हम कैसे निखर गए जीवन की भागदोर में देखो किधर गए कहां जले गए ले संभेता विदेशी हम कैसे निखर गए जीवन की भाग दोड़ में देखो किधर गए बेहतर की खोज में थे बेहतरीन खो दिया संबंद सारे मर गए रिष्टे बिखर गए कर दो दोह घ्र गए ए ले हुचत आ गए ह टीय कर दो अ अ मुझ घए रूज ससमापन दिए संसा का लिए